तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
Hi everyone, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और मैं भी बिल्कुल बढ़िया हूँ। और आज के ब्लॉग में मैं आपको दिखाऊंगी कि आज मैंने बनाई थी मूंग दाल की भजिया, जो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा फेमस है बुंदेलखंड में। इसको आ, बहुत पसंद करते हैं बुंदेलखंडी लोग। <laughs> तो और ये हमारे यहाँ पे क्या होता है कि मकर संक्रांति पे खास बनाई जाती है, लेकिन अब जब मन करता है तो बन जाती है। तो हुआ था ये कि मेरे छोटे वाले भाई को बहुत ज़्यादा पसंद है, उसको इतनी पसंद है, तो उसने ऐसे ही बैठा था तो बात कर रहा था, तो कहने लगा कि किसी दिन बना लो मंगौड़ी। मंगौड़ी बोलते हैं हमारे यहाँ मूंग की दाल की मंगौड़ी। तो फिर मैंने डाल दी, तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, मैं सच बताऊँ, मुझे और बिट्टू को, इन दोनों को बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन उसको, मेरे भाई को और इनको तो पसंद है, ये तो खा लेते हैं। तो फिर मैंने डाल दी थी। तो फिर मैंने आज वही आप लोगों के साथ शेयर कर दी रेसिपी, और वैसे भी कुछ था नहीं, और रोज़ रोज़ वीडियो कहाँ से लाएं, क्या बनाएं, मेरे तो समझ में नहीं आता। तो आज मैं यही सोच रही थी कि आखिर इतने हम कहाँ से इतने सारे वीडियो लेके आए। हम लोग बाहर जाते नहीं हैं कहीं, इतना ज़्यादा हमारा कहीं आना जाना नहीं होता है, कभी कभार जाते हैं तो शूट कर लेते हैं, और घर में, घर के अंदर ही रहना है, और घर के अंदर रह के मतलब क्या करें, कितने वीडियो बनाएं, किस चीज़ के वीडियो बनाएं कि आप लोगों को अच्छे भी लगने चाहिए, और ऐसे कोई मतलब नहीं होता है। वैसे भी इतनी कोशिश करके हम लोग वीडियो बनाते हैं, फिर भी कोई देखता तो है नहीं। बस यही चलता है कि वीडियो पे आए और अपना कमेंट छोड़ा और चले गए, वो तो सबका यही चल रहा है। अगर ये ना चल रहा होता ना, तो कल के वीडियो में संयोग ने गाना गाया था, तो कुछ लोग तो बोलते ही इसके बारे में, कुछ लोग तो सुनते ही, या कुछ तो आ, कमेंट करते, लेकिन किसी ने देखा ही नहीं है तो कमेंट क्यों करेंगे, कैसे पता चलेगा उनको कि अंदर है क्या। तो यही मैं आप लोगों से कहना चाहती थी कि अगर मेरा नहीं देखते हैं कोई बात नहीं, लेकिन थोड़ा सा उसको बुरा लगा बच्चे को, क्योंकि वो एक दो लोगों ने देखा है, और वो हमेशा फुल वॉच ही करते हैं, जो जिन लोगों ने देखा है, दो, एक दो लोगों ने, वो फुल वॉच करते हैं हमेशा। और तो उनका तो आया था मतलब उनका कमेंट आया था। तो जिसने देखा है उसका आया, लेकिन जिस जिन लोगों ने नहीं देखा है तो उन लोगों को पता ही नहीं है कि अंदर क्या है। थोड़ा सा उसको भी ख़राब लगा। कहने लगा, मम्मा आ, आ, क्या क्या बोला सबने? तो क्योंकि उसने बोला था कि कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको कैसा लगा। तो कहने लगा कि सुबह उठ के कि मम्मा आपने आ, क्या आया कमेंट में, कितने लोगों ने बोला, क्या बोला मेरे लिए? तो मैंने कहा बेटा, और फिर पढ़ लेते हैं बच्चे, उन्हें इतना तो आता ही है, पढ़ना भी आता है, लिखना भी आता है, सब कर लेते हैं वो। तो उसने खुद देखा, बस अब उसको बुरा लगा, कहने लगा मम्मा और अब नहीं मैं आऊँगा और अपना आप ही बनाइए बनाइए और आप ही अपना वीडियो अपलोड करिए, मैं नहीं आऊँगा, मुझे किसी ने नहीं कहा। <laughs> तो उसको बुरा लगा। लेकिन आप लोगों ने अगर मतलब थोड़ा सा ही है, उसका शायद एक या दो मिनट का वीडियो होगा, इससे ज़्यादा नहीं है। तो अब अब इतने से ही पता चलता है कि एक या दो मिनट का वीडियो भी वॉच नहीं करते हैं कोई, नहीं तो आप लोगों को पता चल जाता। तो उसमें क्या है कि मैंने कल एक रेसिपी भी दी थी, तो वो तो थंबनेल में ही पता चल जाता है कि इसमें क्या रेसिपी है और क्या है क्या नहीं है। फ़ोटो भी लगा देती हूँ तो उसी से गेस करके सब कमेंट कर देते हैं और निकल जाते हैं। लेकिन और देखिए किसी को ऐसे ज़बरदस्ती भी नहीं कर सकते हैं कि नहीं वो ज़बरदस्ती वीडियो देखें, तो कोई बात नहीं, अगर आप लोगों का मन नहीं है, अच्छा नहीं लगता है तो कोई बात नहीं, जैसे जिसको देखना है देखे। आ, लेकिन अब अपना तो काम है तो अपन तो आ, करेंगे ही, और वो कर भी रहे हैं। तो ठीक है, फिर चलिए आज फिर मैं एक रेसिपी लेके आई हूँ, तो मंगौड़ी वाली, तो देख लीजिए, मेरा काम है आपको कहना कि देख लीजिए। और चलते हैं, और जो नए आते हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लें, और देखने वाले लाइक कर दिया करें, कमेंट कर दिया करें, और चलते हैं वीडियो में। तो ये है वो सब सामान जो हम इसमें डालेंगे। तो ये देखिए मिर्ची है, हरी धनिया पत्ती है, और पालक है, प्याज है, और जो वो डंडे वाली प्याज होती है ना वो भी बहुत ज़रूरी होती है, लेकिन वो मिली नहीं थी तो फिर मैंने ऐसे ही बना लिया। और ये देखिए दाल मूंग की, तो ये पीस रही हूँ। और मिक्सी में पीसने में क्या होता है कि वो अच्छी नहीं पिसती है, मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। तो मैं मेहनत कर लेती हूँ, मेहनत करना मुझे मंजूर होता है, लेकिन मैं ये मिक्सी मिक्सी वाला काम नहीं करती हूँ। मिक्सी में जो काम आ, मिक्सी में तो मुझे नहीं लगता है कि कुछ भी अच्छा होता है, लेकिन चटनी वगैरह भी मैं इसी से ही पीसती हूँ और जो काम जो होता है मैं ज़्यादातर इसी में करती हूँ, मिक्सी में कम करती हूँ। तो ये दाल तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं पिसती है उसमें और वैसी हो जाती है अजीब सी और फिर वो मंगौड़ी भी अच्छी नहीं है बनती है। तो इस तरीके से मैं अपनी खुद ही पीस लेती हूँ हाथ से। और कौन सा रोज़ बनाना है कि हमें रोज़ पीसना है बैठ के तो मैं अपना उसी हिसाब से कर लेती हूँ। कभी कभार बनाना है तो और संडे का दिन था तो संडे को तो वैसे भी जल्दी नहीं होती है किसी काम की तो हो, ये सब आज मैंने संडे को किया था। तो होता रहता है काम। और ये देखिए मैं पालक काट रही हूँ तो मैं हंसिया से काट रही हूँ और पालक जो जितनी भी ये भाजी होती है ना वो वैसी ये हंसिया से ही अच्छे से कटती हैं, चाकू से बिल्कुल अच्छे से नहीं कटती हैं। और ये अगर हम चाकू से काटते भी हैं तो फिर ये मोटी मोटी सी कट जाती हैं, अच्छी नहीं लगती हैं। तो मैं अपना हंसिया से ही काटती हूँ और सब्ज़ी वगैरह जो भी है वो चाकू से जो कट जाती है, लेकिन इससे नहीं अच्छी कटती है। तो मैं हंसिया से काट रही हूँ प्याज काट के रख ली है मैंने, हरा धनिया भी काट के रख लिया है, मिर्ची भी काट के रख ली है और यहीं साइड में अभी कूड़ा डाल रही हूँ, बाद में उठा लूँगी। और बस ये पालक कट गई है और पत्ते वाली जो प्याज होती है, हरी प्याज वो मिली नहीं थी तो बस बगैर उसके ऐसे ये वाली प्याज डाल के बनाऊँगी। और बहुत अच्छी बनती है सब, जिसको पसंद है वो मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है तो मैं अपना ज़्यादा नहीं खाती हूँ। और ये देखिए तो ये नमक है और इसमें डला हुआ है अदरक, लहसुन और नमक, ये तीन चीज़ों वाला नमक है। तो ये मैंने उसमें डाल दिया है दाल में और प्याज डाल दिया है, पालक डाल दिया, हरा धनिया डाल दिया, हरी मिर्ची डाल दी। और ये मेरा भाई जो है हरी मिर्ची बहुत ज़्यादा, हरी मिर्ची नहीं मतलब मिर्ची बहुत ज़्यादा खाता है। तो ये देखिए मैंने कितनी सारी, ढेर सारी मिर्ची डाली है। ऊपर से मैंने इसमें लाल मिर्ची भी डाली थी, लाल मिर्ची का पाउडर, और इसकी चटनी में भी बहुत ज़्यादा मिर्ची थी। हमने अपने घर के लिए, हम मतलब हम लोगों ने अपने लिए अलग से चटनी पीसी थी और अलग से दाल ये मिक्स करी थी, क्योंकि इतना हम लोग नहीं खा पाते हैं और ये बहुत ज़्यादा खाते हैं। तो उसी के लिए पहले सबसे पहले बना रही थी, तो मैंने उसी का वीडियो भी बनाया था। और तो इतनी सारी मिर्ची वही खाता है और उसके लिए बनाई थी। और हम लोगों ने अपनी चटनी भी अलग बनाई थी और ये दाल भी अलग बनाई थी, तभी हम लोगों ने खाई थी। तो ये देखिए इसको सान लेंगे अच्छे से, और जिससे वो नमक जो है एक जगह ना रह जाए और बाकी में पूरे में मिक्स हो जाए। और तो इस तरीके से सान लेना है अच्छे से। और फिर बस तेल चढ़ा दिया था मैंने, तो वहाँ पे साइड में तेल गरम हो रहा है और इसको सान लेंगे। और सानने के बाद बस इसको सेक लेंगे हम। तो ये हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा फ़ेमस है बुंदेलखंड में मंगौड़ी। मतलब या इतना फ़ेमस है कि यहाँ पे <laughs> बुंदेली भाषा में गाने भी बन चुके हैं मंगौड़ियों मंगौड़ियों के ऊपर। और ये देखिए सन चुकी है दाल और तेल डाल दूँगी मैं। अभी मैंने गर्म करने के लिए रखा नहीं था शायद। ये देखिए अब डाल रही हूँ। तो बस अब तेल डाल के और इसको गर्म होने दूँगी और फिर इसके बाद जब ये तेल गर्म हो जाएगा तो बस इसको सेंक लेंगे। तो सबको सेकना आता है, सबको बनाना आता है। मुझे यही लगता है कि आ, पता नहीं क्यों आ, मतलब लोग यही सोचेंगे जबकि हम लोगों का काम ही यही है और तो हम लोगों को तो आता ही होगा कि रोज़ मतलब यहाँ पे कुछ मैंने सुनने को भी मिला था कि अपना काम करना दिखाते रहते हैं। तो <laughs> इसलिए मैं बता रही हूँ और मुझे इसीलिए ये रेसिपी वगैरह देना अच्छा नहीं लगता है क्योंकि कुछ लोग समझते नहीं हैं, उनको नहीं पता होता है तो वो कहते हैं, ये क्या है? इसका मतलब क्या हुआ? का अपने घर पे क्या बना रहे हैं, क्या खा रहे हैं? ये सब दुनिया को दिखा रहे हैं। तो ऐसा होता है। लेकिन फिर भी अब कुछ भी नहीं होता है हमारे पास तो हम क्या करें? हमारी मजबूरी होती है तो फिर हम अपना रेसिपी डाल देते हैं या और कुछ डेली रूटीन जो होता है बस और हमारा होता भी क्या है, घर में रहते हैं तो ये देखिए। अब ये थोड़ा सा सिक गए हैं तो इनको पलट देंगे और ऐसे पलट पलट के सेक लेंगे अब अच्छा सा। और ये देखिए चटनी पिस गई थी हरी वाली, ये भी उसी से सिलबट्टे से पीस ली थी। और ये देखिए सिकने बिल्कुल सिकने ही वाले हैं, थोड़ा सा और सेक देंगे तो कुरकुरे हो जाएँगे और ये बहुत ज़्यादा वैसे होते हैं क्रंची और क्रिस्पी होते हैं ये और बहुत अच्छे लगते हैं खाने वालों को। <laughs> थोड़ा सा अच्छा सा सेक देते हैं क्योंकि ये दाल के होते हैं और डायरेक्ट मतलब गीली दाल उसमें डालते हैं तो थोड़ा सा अंदर रह जाता है तो इसलिए इसको हम थोड़ा सा रेडिश हो जाते हैं तभी निकालते हैं ताकि ये अंदर तक सिक जाएँ। तो ये देखिए हो चुके हैं हमारे, पूरी तरीके से सिक गए हैं और अब मैं बस प्लेट लगा के और दे दूँगी। तो ये जितनी दाल मैंने बनाई थी ना तो ये मैंने उसी के लिए बनाए थे, ये जितनी दाल रखी है और बाकी जो बचे थे वो अपना लेके गया था क्योंकि यहाँ पे कोई इतनी मिर्ची खाता नहीं है। तो ठीक है फ्रेंड्स, सब मिलेंगे हम कल के ब्लॉग में। तो आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय दोस्तों।